आज हम बनाएंगे Kamal kakdi और hari mirch का aachar। इसके लिए मैंने ली है Kamal kakdi। सबसे पहले Kamal kakdi को धोकर हम छील लेंगे। Kamal kakdi को हम काट लेंगे और काटने के बाद हम इसे तीन से चार बार अच्छे तरीके से धोएंगे। आप सीधा नल के नीचे इसको धोएं तो ज़्यादा अच्छा होगा कि क्योंकि इसके बीच की सारी गंदगी निकल जाएगी, क्योंकि Kamal kakdi के अंदर थोड़ी सी मिट्टी भी होती है जिसे साफ़ करना ज़रूरी होता है। हमने अपनी Kamal kakdi को सही से धो लिया है। अब हम इसको गैस पर उबालने के लिए रख देंगे। उबालने से पहले पानी में एक चम्मच नमक भी ऐड कर दें। जब तक हमारी Kamal kakdi उबलती है हम hari mirch को धोकर बीच में से कट लगा लेते हैं। मैंने hari mirch को लंबी शेप में काटा है, आपको जैसे पसंद हो आप उस शेप में hari mirch को काट सकते हैं। मैंने आधे किलो से थोड़ी सी ज़्यादा hari mirch ली है, आप अपने हिसाब से hari mirch ले सकते हैं। हमारी Kamal kakdi को उबलते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं। अब हम इसको पानी में से निकाल लेते हैं। इतनी देर में हमारी Kamal kakdi सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम इसको साफ पानी में अलग से बर्तन में निकाल लेते हैं। साफ पानी में से निकालने के बाद हम इसे सूखे कपड़े पे रख लेंगे और उसका पानी भी सोख लेंगे। अब हम अपनी कटी हुई hari mirch और Kamal kakdi को एक साथ मिला लेते हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे aachar के मसाले। सबसे पहले हम मिलाएंगे इसमें दो चम्मच करीब वाइट नमक और इतनी ही मात्रा में हम इसमें मिलाएंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर आप थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं। दो ही चम्मच इसमें मिलाऊंगी मैं जीरा, इतना ही हम मिलाएंगे सौंफ। अब हम इसमें मिलाएंगे दो चम्मच करीब कलौंजी। मैंने सभी मसालों की मात्रा दो दो ही चम्मच रखी है। दो चम्मच लेंगे हम मेथी दाना, दो चम्मच करीब मिलाऊंगी मैं इसमें पिसी हुई हींग। अगर आपके पास पिसी हुई नहीं है तो उसको थोड़ा सा दरदरा कूट लें फिर डालें। दो चम्मच मिलाएंगे इसमें हल्दी पाउडर। अब हम इसमें मिलाएंगे एक से डेढ़ चम्मच करीब लाल मिर्च पाउडर। क्योंकि हम hari mirch का ही aachar बना रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर को थोड़ा कम ही डालेंगे। अब हम अपने aachar में मिलाएंगे एक चम्मच काली सरसों और एक ही चम्मच मिलाएंगे राई सीड। अब बारी है aachar में तेल डालने की, तो मैंने लिया है सवा चमचा करीब सरसों का तेल। Aachar में हमेशा सरसों का ही तेल यूज़ करें क्योंकि सरसों के तेल से ही aachar में अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो तेल को थोड़ा सा पका भी सकते हैं, लेकिन मैंने कच्चा ही सरसों का तेल लिया है और इसको ही मैं अपने aachar में मिक्स करूंगी। अब हम अपनी Kamal kakdi और hari mirch के aachar को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने aachar को हाथों से मिलाया है, आप चाहे तो करछी या पोने का भी यूज़ कर सकते हैं। हमें इन मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है।
अभी तक मैंने अपने अचार में अमचूर नहीं मिलाया है तो इसमें अब हम मिलाएँगे एक चम्मच करीब अमचूर पाउडर। इससे हमारे अचार में और भी अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप थोड़ा सा नींबू भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने मसाले मिलाने के लिए हाथों का इस्तेमाल किया है तो हाथों को अच्छे तरीके से धोना ना भूलें। हो सके तो हाथ धुलने के बाद थोड़ा सा सैनिटाइज़र हाथों में लगा लें, इससे जलन नहीं होगी। हमारी Kamal kakdi और hari mirch का aachar बनकर हो गया है एकदम तैयार। अब हम इसको बर्तन में उठाकर रख देते हैं। मैंने आधा अचार कांच के जार में रख दिया है और आधा अचार मैं ऐसे ही डोंगे में भरकर रख दूंगी। आपका जब दिल करे आप इस अचार को खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा और आपके खाने का स्वाद भी बढ़ाएगा और जल्दी से ख़राब भी नहीं होगा। आपको हमारी ये अचार की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कोशिश करें कि अचार को आप कांच के बर्तन में ही रखें, इससे अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है। आप अपने अचार में मसालों की मात्रा ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। हमारी ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।